Hello everyone, myself Madhulika Ruhela. स्वागत है आपका मेरे चैनल madhulika ruhela पर, जहां मैं लेके आती हूं आपके लिए इंफॉर्मेटिव वीडियोस। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बनाएंगे एक story with the help of Scratch programming language. इस स्टोरी में दो कैरेक्टर्स होंगे जो एक दूसरे से कम्युनिकेट करेंगे और उसके बाद जो बैकड्रॉप होगा वो चेंज हो जाएगा और वो डांस करना स्टार्ट कर देंगे। तो इसे बनाने के लिए मुझे क्या करना है, सीखते हैं आइए इस वीडियो में। सबसे पहले मुझे क्लिक करना होगा अपने बैकड्रॉप बटन पर। जैसे ही मैं बैकड्रॉप बटन पर क्लिक करूंगी मुझे बहुत सारे बैकड्रॉप शो होने लगेंगे। इसमें से मैं कैसल वन नाम का एक बैकड्रॉप सेलेक्ट कर रही हूँ, क्लिक कर रही हूँ उस पर। जैसे ही क्लिक करूँगी ये मेरे स्टेज पर आ जाएगा। कैट स्प्राइट को डिलीट कर दूंगी और एक नया स्प्राइट स्प्राइट बटन पे क्लिक करके सेलेक्ट करूंगी। पीपल कैटेगरी पर जाऊंगी और यहाँ से एक डांसिंग स्प्राइट को सेलेक्ट कर लूंगी। ये देखिए मैंने यहाँ पर इसे एडजस्ट कर लिया है अपने स्टेज पर। नेक्स्ट स्प्राइट चाहिए मुझे स्टोरी के लिए, वहीं पीपल कैटेगरी में जाऊंगी और एक और डांसिंग अपना स्प्राइट सेलेक्ट कर लूंगी। ये देखिए कैसी डांस, इसे सेलेक्ट कर लेती हूँ। अब इसे भी मैं स्टेज पर प्रॉपरली सेट करूंगी। अब ये मुझे इसका फेस मुझे चेंज करना है तो कॉस्ट्यूम पर जाऊंगी और देखिए ऊपर लिखा है फ्लिप हॉरिजॉन्टल, इस पर एक बार क्लिक कर दूंगी। अब ये इसका फेस मेरे दूसरे स्प्राइट की तरफ हो गया है। इसे अरेंज करूंगी। अब मैं जाऊंगी अपने जो दूसरा स्प्राइट है चैम्प 99, इसको देखूंगी फ्लिप हॉरिजॉन्टल करके कैसा लग रहा है, या इसकी कॉस्ट्यूम चेंज करके देखती हूँ कि कैसी लग रही है, उसे फ्लिप करके देख रही हूँ कैसी लग रही है। तो जो मुझे सही लगा उसे लेकर मैं कोडिंग पर फिर से आ गई हूँ। अब इनको पोजीशनिंग करती हूँ स्टेज पर कि कैसे खड़े हों, किस तरीके से ये इनका लुक दिखाई दे स्टेज के ऊपर। साइज़ मैंने छोटा कर दिया है, साइज़ में मैंने 100 की जगह 80 दे दिया है, जिससे दोनों इक्वल साइज़ के लग रहे हैं। अब इनका अरेंजमेंट मैंने कर दिया है। अब हमें इन्हें कम्युनिकेट कराना है। तो सबसे पहले मैंने एक स्प्राइट को सेलेक्ट करा और यहाँ पर मैं लूँगी सबसे पहले इवेंट व्हेन फ्लैग क्लिक्ड। इसे लेने के बाद मुझे लुक्स पर जाना है और लेना है मैसेज जिसके थ्रू ये बात कर पाए। तो लुक्स पे क्लिक करूँगी, से हेलो फॉर 2 सेकेंड, ये इसे ड्रैग करके लगा लूँगी यहाँ पर अपने दूसरे ब्लॉक पर। हेलो लिखा हुआ ही है तो मुझे चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, मुझे अब क्या करना है, मुझे जाना है अपने इवेंट पर और यहाँ से करना है ब्रॉडकास्ट। ब्रॉडकास्ट करने से क्या होता है, जब हम ब्रॉडकास्ट करते हैं कोई मैसेज तो उसके वेट होता है कि दूसरा स्प्राइट जिससे हम कम्युनिकेट कर रहे हैं वो इस मैसेज को पढ़ने के बाद रिप्लाई करे। उस मैसेज के शो होने के बाद वेट होगा 2 सेकंड का और इसके बाद हमारा स्प्राइट रिप्लाई करेगा। कब करेगा? When I received message 1।
Then he will say hi. मतलब जब उसे मैसेज मिलेगा हेलो, तब उस मैसेज के बाद वो रिप्लाई करेगा दो सेकंड के लिए हाय। रन करके देख लेते हैं हेलो, देन हेलो के बाद ही आया दो सेकंड बाद हाय। फ्रेंड्स, अब मैं सेलेक्ट कर लूँगी चेसी स्प्राइट को और मुझे अब कम्युनिकेशन को फर्दर आगे बढ़ाना है। तो अब मुझे क्या करना है, मुझे ब्रॉडकास्ट करवाना पड़ेगा एक और मैसेज। तो मैं जाऊंगी यहाँ पर अपने इवेंट पर और एक ब्रॉडकास्ट और करवाऊंगी, ब्रॉडकास्ट मैसेज, एक नया मैसेज लिखूंगी। यहाँ पर दे देती हूँ एम टू और ओके कर देती हूँ। तो मैसेज बना लेते हैं। ये मैंने लिखा है यहाँ पर मैसेज, क्या मैसेज है, do you want to dance with me. तो चेसी पूछेगी चैम्प से कि क्या तुम मेरे साथ डांस करना चाहते हो, और ये मैसेज टू के नाम से ब्रॉडकास्ट होगा चैम्प को। तो अब हम आ जाते हैं चैम्प के पास, ठीक है। अब हमारा चैम्प करेगा रिप्लाई इसका। तो चैम्प स्प्राइट पर मैं एक बार क्लिक कर देती हूँ और यहाँ पे फिर से मुझे लेना है when I received message to. तो मैं ये वाला ब्लॉक ले रही हूँ, when I received M two, तब मुझे क्या रिप्लाई करना है, या श्योर why not. तो यहाँ पर मैं मैसेज कर रही हूँ यस why not dear. तो ये मैंने लिख दिया है। तो अब जैसे ही मेरी, आप देख सकते हैं यहाँ पर कम्युनिकेशन, जैसे ही मैसेज आएगा वो रिप्लाई करेगा यस why not dear. अब मैं चाहती हूँ कि जब डांस स्टार्ट हो तो जो बैकड्रॉप है वो चेंज हो जाए। तो इसके लिए सबसे पहले मैं सेलेक्ट कर लूँगी एक और बैकड्रॉप। तो मैं जाऊँगी बैकड्रॉप बटन पर और एक नया बैकड्रॉप सेलेक्ट कर लेती हूँ। तो यहाँ म्यूज़िक में से मैं कॉन्सर्ट सेलेक्ट कर रही हूँ। ये बैकड्रॉप मेरा लग गया है, बट मुझे वो बैकड्रॉप भी चाहिए। ये कब चाहिए मुझे, जब वो डांस करना स्टार्ट करे। तब मैं यहाँ पर एक मैसेज लेती हूँ, when I received M two, जब मुझे रिसीव हो एम टू तब मुझे क्या करना है, when I received M two मुझे बैकड्रॉप चेंज कराना है। तो मैं जाऊंगी यहाँ पर लुक्स में और यहाँ से स्विच बैकड्रॉप टू और यहाँ से सेलेक्ट कर लूँगी कॉन्सर्ट। ये सेलेक्टेड है पहले से ही कॉन्सर्ट वाला। और अब मुझे क्या करना है, मुझे यहाँ पर लेना है म्यूज़िक। मैं म्यूज़िक ट्राई करके देख रही हूँ कि कैसा लगेगा अगर म्यूज़िक प्ले होगा तो। बट सॉरी, आपको इस वीडियो में नहीं दिखा पाऊँगी मैं म्यूज़िक, क्योंकि मेरे उसमें साउंड नहीं थी, तो यहाँ पर प्ले नहीं होगा। अगर आप प्ले करेंगे तो वो शो होने लगेगा।
अब मैं यहाँ पर क्या कर रही हूँ, नेक्स्ट कॉस्ट्यूम चेंज कर रही हूँ फॉर एवर लूप लगाकर और वेट करवा रही हूँ एक सेकंड का। अब प्ले करके देखेंगे ये किस तरीके से चल रहा है। तो मैंने यहाँ पे फॉर एवर लूप लगाया और कॉस्ट्यूम मेरी बार बार चेंज होगी। यही मैं दूसरे जो मेरे स्प्राइट है उसके साथ भी कर रही हूँ, फॉर एवर लूप लगा रही हूँ, नेक्स्ट कॉस्ट्यूम ब्लॉक को सेलेक्ट कर रही हूँ और साथ में वेट फॉर वन सेकेंड ये सेलेक्ट कर रही हूँ। तो दोनों स्प्राइट को डांस करना चाहिए। प्ले करके देखते हैं कि डांस हो रहा है या नहीं। तो यहाँ पर चल नहीं रहा है लूप, अगर आप देखो तो। तो मैंने यहाँ पे वेट लगा के देखा है। अब प्ले करके देख रही हूँ कि क्या लूप चल रहा है। लूप अभी भी नहीं चल रहा है। एक स्प्राइट तो मेरा अच्छे से परफॉर्म कर रहा है, मगर एक स्प्राइट मेरा रुक जाता है। मैं यहाँ पर कुछ चेंजेस करती हूँ इसे ठीक करने के लिए कोडिंग को। मैं यहाँ से जो हमारा प्ले साउंड है इस ब्लॉक को हटा के चेक करती हूँ कि क्या इसके बाद कोडिंग मेरी प्रॉपरली वर्क कर रही है। अब ये हटा दिया मैंने, फिर मैं ऐड कर रही हूँ इसे और अब रन करके देखती हूँ। Hello, hi, do you want to dance with me? ये why not. अब देखिए सिर्फ, हाँ, अब दोनों डांस करने लगे हैं, वेरी गुड। तो अब हमारी ये कोडिंग परफेक्टली चल रही है। अब हमें क्या करना है, कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे, जैसे कि जब हमारी कोडिंग स्टार्ट हो तब ये कॉन्सर्ट वाला बैकड्रॉप नहीं होना चाहिए और हमारे जो sprites हैं इनके जो कॉस्ट्यूम्स हैं वो फर्स्ट नंबर के होने चाहिए। तो मैं जा रही हूँ लुक्स पर और स्विच कॉस्ट्यूम टू वन कर रही हूँ और ऐसे ही मैं दूसरे वाले स्प्राइट के साथ भी करूँगी। क्लिक करूँगी, देन यहाँ से स्विच कॉस्ट्यूम टू वन सेलेक्ट कर लूँगी। देखिए लुक्स पर हूँ मैं, स्विच कॉस्ट्यूम टू और यहाँ से सेलेक्ट कर लूँगी डाउन एरो से सबसे पहला वाला उसका कॉस्ट्यूम। ये हमने कर लिया है। अब मुझे यहाँ पर जो बैकड्रॉप है उसको भी चेंज करवाना है, क्योंकि ये तब होना चाहिए जब ये लोग डांस करें तब। तो मैं यहाँ से सेलेक्ट करूँगी बैकड्रॉप, तो मैं यहाँ लगा रही हूँ स्विच बैकड्रॉप टू और यहाँ पर कैसल वन कर दूँगी। तो अब जब मैं इसे रन करके देखती हूँ तो ये कैसा लगता है। यस, ये मेरा आ गया कैसल। हाय हेलो हो गया इनमें। Do you want to dance with me? Yes, why not. और दोनों का डांस स्टार्ट हो गया है। तो बिल्कुल परफेक्टली चल रहा है अब ये मेरा कोडिंग। बट सॉरी, ये देखिए ऑडियंस पे डांस कर रहे हैं ये लोग, तो मुझे यहाँ पर एक और बैकड्रॉप लेना पड़ेगा जिससे ये ये लोग जो हमारे sprites हैं वो ऑडियंस पे नहीं दिखाई दे, स्टेज पे दिखाई दे। तो मैं सेटिंग कर लेती हूँ थोड़ा सा इनका।
सेटिंग करने के बाद जो मेरा ऑडियंस की सेटिंग करी है मैंने, तो वो जो मेरा पुराना बैकड्रॉप था वो उस पर ऐसा लग रहा है कि वो हवा में उड़ रहे हैं, तो मैंने ये वाला नया बैकड्रॉप सेलेक्ट कर लिया है और मैं इन्हें सेट कर रही हूँ, यहाँ पोजीशन कर रही हूँ। और अब इसे जब मैं रन करूँगी, देखिए कैसल वन की जगह मैंने यहाँ पर चॉक बोर्ड ले लिया है क्योंकि मैंने नया बैकड्रॉप सेलेक्ट कर लिया है और कुछ नहीं करना है, बस नया बैकड्रॉप ले लिया है और उसे सेलेक्ट कर लिया है। अब रन करके देखेंगे इसे फुल स्क्रीन में कि कैसा लग रहा है कोडिंग हमारी। तो मैं फुल स्क्रीन बटन पर एक बार क्लिक कर देती हूँ और उसके बाद आप देख सकते हैं कि किस तरीके से हमारी कोडिंग रन हो रही है। तो मैंने इसे स्टॉप करके ग्रीन फ्लैग पे क्लिक कर दिया। Hello, hi, do you want to dance with me? Yes, why not dear. और दोनों ने न्यू बैकड्रॉप पे डांस करना स्टार्ट कर दिया है। आई होप आप भी इसी तरीके से कुछ नई स्टोरी क्रिएट कर पाएँ और आप भी इसी तरीके से कोई स्टोरी बनाइए। मुझे मैसेज करिए कि आपने भी एक स्टोरी बनाई है। मुझे Instagram पर फ़ोटो भेजिए अपनी स्टोरी की और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। मैं आपसे मिलती हूँ फिर नई किसी और वीडियो में। तब तक के लिए take care, bye bye, love you all.